सुखी दुखी होने का कार्य निरंतर करते रहते हैं। ऐसे संसार में मिथ्यात्व के संस्कारों में कुछ ऐसे विरले जीव होते हैं जो तत्व ज्ञान के लिए समर्पित होते हैं। तत्व ज्ञान के प्रति अपना जीवन समर्पित कर दूसरों को भी तत्व ज्ञान की शिक्षा देने के लिए आतुर होते हैं। विगत दिनों ऐसे ही दो जीवों का हमारे बीच में से जाना पर्याय नय की दृष्टि से दुख का विषय है और उस दुख को ही दूर करने के लिए तत्व ज्ञान का ही हमें अवलंबन लेना है। आज यह श्रद्धांजलि सभा यादों की छाँव में पंडित धर्मेंद्र जी शास्त्री यहाँ से बारह भावनाओं के पाठ के माध्यम से प्रारंभ करते हैं। जयचंद जी छाबड़ा द्वारा जो पंक्तियाँ मैंने अभी यहाँ से गुनगुनाई, उन्हीं पंक्तियों को यहाँ हम सब याद करेंगे, पाठ करेंगे। प्रारंभ करते हैं। द्रव्य रूप करि सर्वथिर।
पूर्व कर्म झड़ जाए, निज स्वरूप को पाए कर, लोक शिखर तिष्ठाय। लोक स्वरूप विचार के आत्म रूप निहारी, परमार्थ व्यवहार गुणी मिथ्या भाव निवारी। बोधि आपका भाव है, निश्चय दुर्लभ नाही, भव में प्राप्ति कठिन है, यह व्यवहार कहाही। दर्श ज्ञान मय चेतना, आत्म धर्म बखानी, दया क्षमादिक रतन त्रय, या मैं गर्भित जानी।
पंडित धर्मेंद्र जी शास्त्री, यद्यपि आपका देवासान 11 तारीख को शनिवार रात्रि को ही हो गया था और हमारे परिसर से भी सभी अधिकारीगण वहाँ गए थे और 12 तारीख को औपचारिक रूप से 12 भावनाओं का पाठ हम सभी ने मिलकर यहाँ किया था। और आदरणीय दादा की अस्वस्थता की वजह से आज यह सभा यहाँ से संपन्न हो रही है। मैं आदरणीय परमात्म जी भाई साहब से निवेदन करता हूँ, कृपया वे मंच पर आवें। आदरणीय शांति जी भाई साहब से निवेदन करता हूँ, वे भी कृपया मंच पर आवें। सर्वप्रथम आदरणीय पंडित धर्मेंद्र जी शास्त्री क्या थे, उनका क्या परिचय था, उसे प्रस्तुत करने के लिए उनके गृह नगर के विद्वान, उन्हीं की प्रेरणा से जिन्होंने महाविद्यालय में प्रवेश लिया था और अध्ययन कर सफल शास्त्री हुए, पंडित पंडित अरविंद जी शास्त्री से निवेदन करता हूँ, आदरणीय धर्मेंद्र जी भाई साहब का परिचय प्रस्तुत करें।
ओम नमः सिद्धेभ्यः। सभी को जय जिनेन्द्र। मेरे लिए बड़े गर्व की बात है कि आदरणीय भाई साहब का जहाँ जन्म हुआ उसी नगरी में मेरा भी जन्म हुआ। भाई साहब ने अपने नाम के साथ साथ बंडा नगर का नाम भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोशन किया। आप सभी भाई साहब के नाम से तो परिचित हैं ही, फिर भी मैं उनका संक्षिप्त परिचय यहाँ पर प्रस्तुत कर रहा हूँ। आदरणीय धर्मेंद्र जी शास्त्री, पिता श्री स्वर्गीय राकेश जी जैन सनाई वाले, माता श्री मती मुन्नी देवी। भाई साहब का जन्म मध्य प्रदेश के सागर जिले के बंडा नगर में 13 अक्टूबर सन 1977 में हुआ था। भाई साहब की प्राथमिक शिक्षा तो बंडा नगर में ही संपन्न हुई थी। उच्च शिक्षा के लिए सन उन्नीस सौ चौरानवे में भाई साहब ने यहाँ श्री टोडरमल दिगंबर जैन सिद्धांत महाविद्यालय में उन्नीस सौ चौरानवे से लेके उन्नीस सौ निन्यानवे तक यहाँ पर अध्ययन किया। अध्ययन के साथ ही उन्होंने यहाँ पर उन्नीस सौ निन्यानवे से लेके 2010 तक यहाँ पर वरिष्ठ अधीक्षक के रूप में यहाँ पर कार्यरत रहे। तत्पश्चात 2011 से लेके वर्तमान समय तक आचार्य धरसेन महाविद्यालय कोटा तथा वहाँ पर एक जो अभी नया विद्यालय खुला था उसमें भी उन्होंने प्राचार्य पद पर कार्यरत रहे। इसके साथ ही भाई साहब की और भी अनेक उपलब्धियां हैं। जैन दर्शनाचार्य में गोल्ड मेडलिस्ट, कई रचनाएं एवं प्रेरणा स्रोत व मार्गदर्शक एवं गोष्ठियों के शोध पत्र के वाचन, हस्तिनापुर अकलग, अकलुज ऐसे दो महा पंचकल्याणक जो हुए थे उनमें उन्होंने प्रतिष्ठाचार्य एवं आदि अनेक पंचकल्याणकों में सह प्रतिष्ठाचार्य का कार्य किया। गुणों के बारे में बात करें तो लोकप्रिय प्रवचनकार, कुशल वक्ता, मनोवैज्ञानिक अध्यापक, कुशल मार्गदर्शक, प्रतिष्ठाचार्य व विधानाचार्य, जैन दर्शन के गहन अध्ययनकर्ता आदि अनेक गुणों के धनी थे। इसके साथ ही मेरे लिए तो भाई साहब प्रेरणा स्रोत थे ही, साथ ही साथ अनेक विद्यार्थियों को उन्हों-, उनकी प्रेरणा पाकर कोटा, बांसवाड़ा और जयपुर ऐसे जगह पर अध्ययन के लिए उन्हों-, उन्होंने भेजा और बा-, अधिक से शास्त्री जो यहाँ नहीं उपस्थित हो पाए हैं उनकी तरफ से मैं भाई साहब को श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। जय जिनेन्द्र।
महाविद्यालय का संचालन कौशल उनकी एक विशिष्ट प्रतिभा थी। अंतर्मन से सदा ये रुचि उनकी रहा करती थी कि महाविद्यालय के विद्यार्थियों का उत्थान कैसे हो, उनमें जीवन में उन्नति कैसे हो। तमाम गतिविधियां उसके लिए निरंतर वे करते रहते थे और लोगों को लगता था उसमें उलझे हुए हैं, पर उन्हें बहुत रुचि थी, निरंतर इसी कार्य में वे लगे रहते थे। इसलिए छात्र और छात्रों से संबंधित गतिविधियां उनके लिए हमेशा ही प्रिय विषय रहा करता था। वक्तव्य में भी उनकी रुचि थी, गोष्ठी आदि, पत्रवाचन आदि कार्य है निरंतर कहा करते थे। समयसार, आप्त परीक्षा आदि मूल ग्रंथों का, न्याय विधा, अध्यात्म विधा के ग्रंथों का भी अध्यापन उन्होंने कोटा में वहाँ छात्रों को कराया। मंच संचालन भी उनके लिए प्रिय विषय था और सुनने वालों के लिए भी उनका संचालन बहुत प्रिय विषय था। सर्वोदय अहिंसा का कार्यक्रम हो और वहाँ महाविद्यालय का कार्यक्रम हो, इसमें भी वे उपस्थित रहते थे। बहुत अच्छा संचालन वे किया करते थे। मैं निवेदन करता हूँ महाविद्यालय के यशस्वी प्राचार्य आदरणीय भाई साहब से, जिनके लिए धर्मेंद्र जी सर्वप्रथम छात्र रहे हैं, आपकी शिक्षाएं उन्होंने अध्ययन काल में पाई हैं और आपके उपप्राचार्यत्व में 11 वर्ष तक वरिष्ठ अधीक्षक के रूप में उन्होंने कार्य किया है। निश्चित तौर पर आपके निर्देशन में वह स्वर्णिम काल रहा। मैं आदरणीय भाई साहब से निवेदन करता हूँ, श्रद्धांजलि व्यक्त करूँ।
काल सिंह ने मृग चेतन को घेरा भवन में, नहीं बचावन हारा कोई यो समझो मन में। मंत्र यंत्र सेना राज संपत्ति लूटे, वश नहीं चलता काल लुटेरा काय नगरी लूटे। चक्र रत्न हलधर सा भाई काम नहीं आया, एक तीर के लगत ही विनश गई कृष्ण की काया। धर्म गुरुदेव गुरु धर्म शरण जगत में और नहीं कोई, भ्रम से फिरे चेतन जग में उमर यूं ही खोई। धर्मेंद्र पहले विद्यार्थी रहे, फिर अधीक्षक के रूप में कार्य करते रहे। विद्यार्थी काल से ही कार्यों में सहयोग रहा।
उपाध्याय वरिष्ठ कक्षा के बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी, उनके जो पहले कॉलेज में प्री बोर्ड जैसी परीक्षाएं होती नहीं थी, तो यहाँ उन्हीं कक्षा के विद्यार्थियों ने ये परंपरा भी चालू की। उसके पश्चात अब अंतिम वर्ष के विद्यार्थी बराबर अनेक गतिविधियों के संचालन में सहयोग करते हैं। फिर अधीक्षक के रूप में यहाँ बराबर कार्य किया, कुशलतापूर्वक संचालन किया। हम दोनों का जैसा स्वभाव रहा है, इसलिए बहुत अच्छी तरह से बिना किसी खटपट के महाविद्यालय की प्रगति में सहयोग देते रहे। कोटा जाने के बाद वहाँ भी जब कोई अनुशासन प्रशासन की बात होती थी तो संपर्क में रहते थे। समय सार आदि विषय पढ़ाना प्रारंभ किया तो विषय संबंधी भी चर्चा बराबर होती रहती थी। प्रशिक्षण शिविरों में, यहाँ के अक्टूबर के शिविर में भी आते थे, तो निरंतर संपर्क बना ही रहा। दशलक्षण इत्यादि में उनका स्वयं का जाना हो, वहाँ के विद्यार्थियों का हो, माने क्षेत्र भले ही अलग-अलग रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं लगा कि कोई अलग-अलग हो, एक साथ मिल करके सभी हम कार्य कर ही रहे थे। परंतु देहोहम इति या विद्या सा अविद्या प्रकीर्तिता, नाहम देह चिदात्मेति बुद्धि विद्येति भन्यते। मैं देह नहीं हूँ, चैतन्य स्वरूप आत्मा हूँ, इतना जिसमें लिखा हुआ है वह वास्तविक विद्या है, ऐसा नहीं है। आगम किसे कहते हैं? ये शास्त्र रखे हैं, ये सब आगम है ना। जिनेंद्र भगवान के वचन खिरते हैं, वो आगम है ना कि नहीं है? क्या है आगम? आप्त वचनादि निबंधनम अर्थ ज्ञानम आगमः। ऐसे ही नाहम देहो चिदात्मेति बुद्धि, मैं देह नहीं हूँ, चैतन्य स्वरूप आत्मा हूँ, ऐसी बुद्धि उसका नाम वास्तविक विद्या है। सा विद्येति भन्यते, और उस विद्या को ही कहा जाता है सा विद्या या विमुक्तये। वास्तव में इस विद्या का अध्ययन वे यहाँ छात्र के रूप में रहते हुए किए।
पुनः अधीक्षक और वहाँ प्राचार्य के रूप में छात्रों को इसी विद्या का अध्यापन निश्चित रूप से निरंतर उन्होंने कराया। ये प्रेरणा हमको भी लेने जैसी है कि हम भी अपना जीवन इसी कार्य में निरंतर निश्चित रूप से लगा करके रखें। इससे और उत्कृष्ट कार्य निश्चित रूप से कोई नहीं है। एक बस में बहुत भीड़ थी, एक महिला अपना थैला लेकर के चढ़ी, कोई जगह उसे नहीं मिली, तो एक व्यक्ति सीट पर बैठा हुआ था, उसके बगल में जाकर के खड़ी हुई और जानबूझ करके अपने थैले से उसको मारती रही, दो बार, तीन बार, चार बार, लेकिन उस व्यक्ति ने कोई प्रतिक्रिया नहीं की। बहुत बार होने के बाद भी नहीं की। तब महिला ने उससे पूछा कि भाई साहब, मैं इतना आपको तकलीफ दे रही हूँ, आप कुछ प्रतिक्रिया नहीं कर रहे हैं? तो उसने एक ही वाक्य बोला, यात्रा बहुत छोटी है, अगले ही स्टॉप पर मुझे उतरना है, और इतनी सी यात्रा में तुम्हें कुछ कह करके अपना परिणाम बिगाड़ूं और तुम्हें कहने के बाद तुम्हारे परिणाम बिगाड़ूं, इसका क्या लाभ है? छोटी सी यात्रा है, शांति से निकल जाए तो अच्छा है। अपन सबकी भी सचमुच में छोटी ही यात्रा है, किसी की कम किसी की अधिक, लेकिन वह सब यात्रा कितनी सी है, छोटी ही है। इसलिए सचमुच अपने अपने परिणाम संभालने की आवश्यकता है। धर्मेंद्र जी ने तो अपने परिणाम संभाल लिए और वे अपनी अगली यात्रा पर निकले। जो तत्व ज्ञान उन्होंने यहाँ अर्जित किया है, रुचिपूर्वक सुना और समझा है, वह संस्कार, वह धारणा के रूप में निश्चित रूप से उनके साथ में गया है और वह पुनः आगामी भवों में उन्हें अपने निज कल्याण के लिए कारण बनेगा। हम भी प्रेरणा लेकर के इसी कार्य में निरंतर लगे रहे, उन्हें शीघ्र परम पद की प्राप्ति हो, यही मेरी हार्दिक श्रद्धांजलि। जय जिनेंद्र।
श्री टोडरमल दिगंबर जैन सिद्धांत महाविद्यालय और स्मारक परिवार दोनों से बहुत गहराई से जुड़े थे। जब भी स्मारक की अथवा विद्यालय की कोई चर्चा उनसे कोई करता था, एकदम प्रसन्न चित्त से उसे जवाब देते थे और हमेशा कोई ना कोई बात इस तरह की अपनी पुरानी बातें, अपना अनुभव वे सुनाया करते थे। कभी स्मारक परिवार से उन्होंने स्वयं को भिन्न नहीं माना। अक्टूबर शिविर आदि में वे स्वयं यहाँ आते थे, प्रशिक्षण शिविर में भी आते थे। बीच में जब भी अवसर उन्हें मिलता था निरंतर यहाँ आते थे और संस्था की गतिविधियों में भी निरंतर अपना योगदान वे दिया करते थे। मैंने जिक्र किया था महाविद्यालय संचालन उनके लिए सबसे प्रिय विषय था। विद्यार्थियों से भी बहुत लगाव उन्हें रहा करता था। वर्तमान के सभी विद्यार्थी अक्टूबर शिविर में उनसे कुछ ना कुछ विषय का अध्ययन तो उन सब ने किया होगा, पर मैं स्वयं छात्र के रूप में कार्यकुशलता का साक्षी हूँ और मैंने देखा है। और भी अनेक छात्र ऐसे हैं जो वहाँ कोटा में अध्ययन करके समंतभद्र विद्या निकेतन से अध्ययन करके यहाँ आए हैं, जिन्होंने उनकी कार्यकुशलता को देखा है। उनमें से एक छात्र को मैं यहाँ बुलाना चाहता हूँ, वे आवें और आदरणीय भाई साहब को श्रद्धांजलि व्यक्त करें। उपाध्याय कनिष्ठ से काव्य जैन पुजारी खनियाधाना से वे आवे और आदरणीय भाई साहब के प्रति अपनी श्रद्धांजलि व्यक्त करें।
ओम नमः सिद्धिभ्य। वर्तमान समय में हम सभी पर दो बृहद वज्रपात हुए हैं, जिन्हें विस्मृत कर पाना हमारे लिए शक्य नहीं है। जिनवाणी के सुपूत सपूतों सुपूतों का इस प्रकार अचानक से चले जाना हमारे लिए कोई सरल बात नहीं है। उनके जो हमारे प्रति श्रद्धान था, जो उनको विद्यार्थी के प्रति विद्यार्थियों के प्रति लगाव था, वो अकथ वो अकथनीय है। परंतु गुरु गौरव गुरनान कर सतत कृत उपकार के प्रति कृतज्ञ बने रहना, ऐसी भावना के साथ मैं मम गुरु आदरणीय पंडित विद्वान धर्मेंद्र जी भाई साहब को विशेष रूप से स्मृत करना चाहता हूँ। आदरणीय भाई साहब अत्यंत अत्यंत सरल स्वभावी थे। विद्यार्थियों के प्रति उन्हें अत्यधिक स्नेह हमेशा ही रहता था। ऐसे संगठक को हमने दिनांक 11 मार्च 2023 को रात्रि में खो दिया।
उस दिवस के ठीक एक माह पूर्व उन्होंने अपनी माता को भी खो दिया था। वे ना ही केवल मुमुक्षु आश्रम कोटा के कोटा में अपितु सभी संस्थानों के आयोजन कार्यों में उनका सहयोग हमेशा बना रहता था। मुझे उनका समागम वर्ष 2020 में प्राप्त हुआ, जब मैं कोटा महाविद्यालय में प्रवेश के लिए पहुंचा। मुझे वहां प्रवेश मिला। मानो ये भाई साहब की ही then थी कि उनके माध्यम से मेरे अंदर तत्व ज्ञान रूपी बीज का बीजारोपण हुआ। मैंने मेरे अध्ययन काल में भाई साहब की कुछ विशेषताएं देखी जो मैं आपको बताना चाहूँगा। मैंने भाई साहब को मुख्य रूप से चार रूपों में देखा। पहला, प्राचार्य के रूप में। दूसरा, वो जब हमें पढ़ाया करते थे तब एक अधीक्षक के रूप में। तृतीय, कुछ परेश कुछ दिक्कत हो, सहायता चाहिए हो तो एक बड़े भाई के रूप में भी। और चतुर्थ, खेम खेल कूद में, तीर्थ स्थलों की यात्राओं में एक सहपाठी के रूप में भी देखा। वे बहुत ही अथक परिश्रमी भी थे। उनका एक कोटेशन कोटेशन था, सहजता में ही आनंद है। मानो अंतिम समय अंतिम समय में भी वो सहजता रूप भाव धारण किए हुए थे, समता रूप भाव धारण किए हुए थे। उन्हें विद्यार्थियों को पढ़ाने की रुचि इतनी अधिक थी कि कोरोना काल में कोरोना से पीड़ित होने के बावजूद भी वो निरंतर हमारी ऑनलाइन क्लासेस लिया करते थे। भले ही आज भाई साहब हमारे बीच में प्रत्यक्ष रूप से उपस्थित नहीं है, परंतु उनके द्वारा प्रदत्त सद्ज्ञान हम सभी को जीवन पर्यंत याद रहेगा। जिस प्रकार दीपक को दिन में जलाने से उसके प्रकाश की महत्ता कम होती है, अपितु उसी दीपक को अगर रात में जलाया जाए तो वो विशेष रूप से प्रकाशित होता है। इसी प्रकार भाई साहब का मेरे जीवन में उपकार था। उन्होंने मेरे अंदर ज्ञान रूपी दीपक को प्रज्वलित कर अहंकार में दीप जलाने का कार्य किया था। अतः अंत में भाई साहब के द्वारा किए गए उपकारों को पुनः स्मृत करते हुए मैं हृदय से विनम्र श्रद्धांजलि व्यक्त करते हुए अभ्युदय की कामना करता हूँ। जय जिनेंद्र।
आदरणीय भाई साहब की एक विशेषता थी, वे छात्रों में छुपी प्रतिभा को ढूंढते थे और उस विद्यार्थी को उस प्रतिभा को विकसित करने में बहुत सहयोग करते थे कि तुम ऐसा काम कर सकते हो। और वैसे ही स्वयं के अंदर की जो प्रतिभा है मोक्ष जाने की, उन्हें भी उन्होंने पहचान ली और उस प्रतिभा को विकसित करने के लिए ही आगे की यात्रा के लिए वे आगे बढ़ गए हैं।
मैं आवाज़ देता हूँ आदरणीय शुद्धात्म प्रकाश भारियल साहब से, जिन्हें वे बड़े भाई समझते थे धर्मेंद्र जी, और किसी भी कार्य करने से पूर्व अवश्य सलाह लिया करते थे। ऐसे आदरणीय भाई साहब आवें और श्रद्धांजलि व्यक्त करें।
इतने कम समय में 25 दिनों में दो लोगों के बारे में हमें ऐसी बात करनी पड़ेगी, इसकी कोई कल्पना भी नहीं थी और धर्मेंद्र भी चला गया। रात को 12 बजे सूचना मुझे सबसे पहले पीयूष ने दी तो भरोसा ही नहीं हुआ और मैं तो 2-3 घंटे तक ये संभाल ही नहीं पाया कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन हो गया। और समझ में आया कि इससे उत्कृष्ट नमूना शांति जी अब जीवन की क्षणभंगुरता का नहीं हो सकता। 30 दिन में संजीव चला गया और 30 मिनट में धर्मेंद्र चला गया। लेकिन एक बात बहुत जरूरी है कि धर्मेंद्र के जीवन का सबसे उत्कृष्ट बात ये रही इस जीवन की और पारलौकिक जीवन की कि उसने पंडित टोडरमल सिद्धांत महाविद्यालय में प्रवेश ले लिया। कल्पना करो अगर वो नहीं करता तो क्या होता? बंडा में रहता, नहीं तो सागर में आ जाता, नहीं तो कुछ पढ़ाई करता, नौकरी कर लेता। आयु तो थी इतनी, तो इस मनुष्य का क्या होता? और ये बात मैं इस परिप्रेक्ष्य में कह रहा हूं कि आपको ये कीमत पता नहीं होगी कि आप यहाँ पढ़ने आ गए तो वो कितना महान काम और कितना बड़ा काम हो गया। क्या फर्क पड़ता है उम्र कम है कि ज़्यादा है। पीछे वाले जो हैं उनके उदय के अनुसार उन्हें भोगना पड़ रहा है, जैसा उनका उदय है, जैसी परिस्थिति है। वो जीव तो गया, सीमंधर भगवान की दिव्यध्वनि सुन ली, अपने आगे की जो संस्कार लेके गया उसके अनुरूप तत्व चर्चा में लीन होंगे। लेकिन अगर यहाँ नहीं होते और ये आयु तो इतनी ही थी, इतनी आयु होती तो क्या होता? इससे और बात स्पष्ट हो जाती है कि आप कितने सौभाग्यशाली हो कि आप यहाँ आ गए, आपने वो निर्णय कर लिया। पर ये परम सौभाग्य तब होगा जब इन 5 साल को आप कैसे कैपिटलाइज करोगे।
एक हजार स्नातक निकल गए, वे सारे एक से नहीं हैं, धर्मेंद्र जैसे चुनिंदा हैं जिन्हें इतनी गहराई से अध्ययन किया, जितने, और उसके बाद अपना पूरा जीवन तत्व विचार में, तत्व ज्ञान में, अपनी आत्म साधना में लगा दिया। तो धर्मेंद्र की महानता थी इस बात पर। उसने उसका तो कोई विकल्प नहीं किया कि मेरी लौकिक उन्नति क्या होनी है, पैसे कितने आनी है, तनख्वाह क्या आनी है, कैसे आनी है। लेकिन वो जो लक्ष्य था, जिससे कहते हैं कि वो, वो जो प्रायोरिटी थी, जो पर्पस था लाइफ का, वो उसने पहले दिन से पूरा किया जब वो यहाँ एडमिशन लेने आया। तो भले ही उम्र कम रही, वो तो जीत गया। और अगर हमारी उम्र भी इतनी रही तो हमारा क्या होगा, और लंबी उम्र भी मिल गई और कुछ नहीं समझे तो क्या होगा। तो मैं आपके परिप्रेक्ष्य से बात कह रहा हूं, क्योंकि आपकी मुख्यता से श्रद्धांजलि है कि अपने सौभाग्य को सराहो कि आप यहाँ आ गए हैं, और मंच की सार्थकता इसमें है कि आप ये अध्ययन कर रहे हैं, इस तत्व ज्ञान को पी रहे हैं। ये कोई लौकिक पढ़ाई और डिग्री के लिए ये शास्त्री नहीं है। उसके लिए आप यहाँ नहीं आए हैं कि आपको ये डिग्री मिल जाएगी, परसेंटेज मिल जाएंगे और फिर आपका कहीं बढ़िया सी नौकरी सौकरी मिल जाएगी, ये हो जाएगा। ये भव के अभाव करने के लिए आपने एडमिशन लिया है। तो इन पाँच सालों को पी जाओ, इन पाँच सालों के एक एक मिनट को अपने लिए कैपिटलाइज कर लो, क्योंकि इसके बाद जो पाँच दस साल होंगे उसमें उलझ जाओगे। अगर तत्व प्रचार में रम गए, लग गए तो नहीं उलझोगे, क्यों और गए तो उलझ नहीं पड़ेगा। तो बहुत सौभाग्यशाली हो, क्योंकि जीवन की सारी समस्याएं सिर्फ उस आड़े डैश के बराबर हैं जिसमें जन्म तिथि और मरण तिथि लिखी जाती है और बीच में वो डैश लगाता है कि जन्म तिथि और पुण्यतिथि या निधन, और बीच में वो डैश होता है ना, तो जिंदगी की सारी समस्याएं सिर्फ उतनी सी हैं, और हम सबके सब उस समस्याओं में उतने से डैश में उलझे रहते हैं। और हमारे फोटो पे भी माला टंग जाएगी एक दिन, लेकिन जब टंग जाएगी तब ये वक्त नहीं मिलेगा सोचने को कि हमने क्या किया। वक्त तो अभी है, और जब एहसास और अवसर दो ऐसी चीजें हैं कि वो सफल वो है जिसको जब जब एहसास हुआ तब अवसर हो, और जब अवसर है तो एहसास हो जाए। लेकिन अधिकतर लोगों को जब अवसर होता है तो एहसास नहीं होता।
और जब एहसास होता है तो अवसर छूट जाता है। आपके पांच साल हैं, आपके पास अवसर है, जैसे धर्मेंद्र को वो अवसर मिला, लेकिन उसे वो एहसास हो गया कि मुझे ये पांच साल मेरे जीवन के स्वर्णिम हैं, और इसके बाद उसने फिर वही काम किया जो करने योग्य था, तो जीत गया धर्मेंद्र। लेकिन आपके पास अवसर है और एहसास नहीं हुआ तो आप हार जाओगे, और जब यहां से निकलोगे तो एहसास होगा, लेकिन अवसर जा चुका होगा। फिर पछताने से कोई फायदा नहीं होगा कि काश हम तभी कर लेते, तभी हो जाता। उसकी पत्नी नेहा को भी, नेहा ने भी जितना उसके साथ रही, तत्व ज्ञान पिया, समझा, जाना, चौबीस घंटे उसी में रची पची रही। तो जो मुझे सूचना मिली और जो मैंने देखा, उसको बहुत संबल है इस बात का। अगर मूर्ख हो, अज्ञानी हो, कुछ पता नहीं हो, समझ में नहीं हो, तो कितने संक्लेश परिणाम हो इस संयोग के वियोग का, कितनी पीड़ा चिंतन हो, कितनी तकलीफ हो, कितना आत्मध्यान रौद्र ध्यान हो, तो कितने नवीन कर्मों का बंद हो। तो आपके जो सहयोगी हैं, आपके जो परिजन हैं, उनको भी अगर तत्व ज्ञान के मार्ग में लगा दिया तो कोई भी विपरीत परिस्थिति आए तो वे सहन कर पाएंगे, समझ पाएंगे, जान पाएंगे और अपने आप को संभाल पाएंगे। धर्मेंद्र बहुत मेरा छोटा भाई बहुत प्रिय था। कोई भी शब्द छोटे पड़ जाते हैं, ये ऐसा मौका है। मैं श्रद्धांजलि कहूँ उससे, मैं श्रद्धा सुमन कहूँ, ये सब शब्द बहुत छोटे हैं, लेकिन बात यह कि धर्मेंद्र चला गया और वो जीत गया और हम कहीं हार ना जाएं।
अखिल भारतीय जैन युवा फेडरेशन के द्वारा जो यात्राएं निकाली गई, उन यात्राओं में मुख्य व्यवस्था के व्यवस्थापक के रूप में आपका बहुत सहयोग रहता था। आदरणीय शुद्धात्म प्रकाश जी के साथ जब बाद में जब तमिल यात्रा की तैयारी हम कर रहे थे तो भैया ऐसा कहते थे कि मैं और रूपेंद्र मिलकर के जितना काम कर रहे हैं उतना काम अकेले धर्मेंद्र जी भाई साहब उस समय किया करते थे। ऐसे ट्रस्ट की समस्त गतिविधियों में बहुत समर्पण के साथ, सक्रियता के साथ बहुत बड़ा योगदान उनका रहा करता था। उनके परिवारजन, आदरणीय भाभी के बच्चे और मुमुक्षु आश्रम परिवार, वे भी सभी इस कार्यक्रम में जुड़े हैं ऑनलाइन रूप से। उन सभी को स्मारक परिवार की ओर से हार्दिक संवेदना हम लोग व्यक्त करते हैं। अग्रिम क्रम में मैं आदरणीय परमात्मा जी भाई साहब से निवेदन करता हूँ, आदरणीय भाई साहब के प्रति श्रद्धांजलि व्यक्त करें। आदरणीय परमात्मा प्रकाश।
ओम नमः सिद्धेभ्य। धर्मेंद्र जी चले गए। हम सभी शोक संतप्त हैं, व्यथित हैं, परेशान हैं। अगर पीड़ा दूर करनी हो तो पीड़ा की व्याख्या करनी पड़ती है। पीड़ा क्यों है, पीड़ा कैसी है और पीड़ा मिटे कैसे। इस प्रसंग पर तीन तरह की पीड़ा हो सकती है। एक तो जो व्यक्ति चला गया है वो हमारा अति प्रिय पात्र था, सम्माननीय था, प्रिय था, और हमें उसकी चिंता होती कि अब उसका क्या होगा। इस बात का भी हमें बहुत दुख दर्द और अफसोस हो सकता है। दूसरा, उस व्यक्ति का हमारे जीवन में क्या स्थान था, क्या योगदान था, और अब हम उससे वंचित हो गए हैं, इस बात की हमें बहुत पीड़ा हो सकती है। और तीसरी पीड़ा ऐसी हो सकती, उस व्यक्ति से तो हमें कुछ लेना देना नहीं था, परंतु जैसा उसके साथ हुआ ऐसा कभी हमारे साथ भी हो सकता है, और हो सकता है नहीं, होना निश्चित है। तो उसका दुख दर्द देख करके हमें अपना दुख दर्द कल्पना में अवतरित हो गया और उस बात से हम परेशान हो सकते हैं।
अब इनसे उबरने का उपाय क्या है? वैसे तो जीवन में ऐसी और इससे बहुत छोटी बड़ी घटनाएं घटित होती रहती हैं जो कि हमें हिला देने के लिए पर्याप्त हैं, पर पता नहीं वो हमारे दिलो दिमाग पर ऐसा प्रभाव नहीं डालती हैं जैसा ये मृत्यु डालती है। हम इसकी बात करना नहीं चाहते, इसके बारे में विचार करना नहीं चाहते, इसकी कल्पना करके ही हम सिहर उठते हैं। तो फिर मैंने गहराई से विचार किया कि इस मृत्यु में आखिर ऐसा क्या है कि हम मरना नहीं चाहते और मृत्यु से हम बहुत डरते हैं। तो एक निष्कर्ष निकला कि हमारे काम हमेशा बाकी रहते हैं और इसलिए हम मरना नहीं चाहते। अगर हम ये महसूस करें कि मेरी जिम्मेदारियां पूरी हो गई हैं, वे किसी भी प्रकार की हो सकती, घर परिवार के प्रति, समाज के प्रति, स्वयं अपने प्रति, तो हमें मरने का उतना भय नहीं रहेगा। कहने को तो लोग ये भी कह सकते हैं कि यहाँ के बाद कहाँ जाएंगे, नरक में जाएंगे, स्वर्ग में जाएंगे और क्या होगा, उसका भी एक डर रहता है, अज्ञात का भय रहता है। पर मैंने बहुत गहराई से विचार किया ना, तो मुझे लगा वो बहुत कम है, बहुत कम लोगों को होता है कि क्या होगा आगे, उसका ज़्यादा चिंता नहीं है हमें लोगों को, क्योंकि हम भले पूर्वभाव परभाव की बातें करते हैं, आत्मा परमात्मा की, आत्मा की अमरता की बातें करते हैं, परंतु सचमुच अभी हमारे दिमाग में वो आत्मा की अमरता बैठी नहीं है और इसलिए हमारा मरने के बाद हमारा क्या होगा इस बात से ज़्यादा भयभीत लोग पाए नहीं गए। पर मेरे मरने के बाद इस परिवार का क्या होगा, किसी को ये भरोसा भ्रम है कि मैं समाज को चला रहा हूँ, संस्था को चला रहा हूँ, देश को चला रहा हूँ, तो मेरे बाद इस देश का क्या होगा, समाज का क्या होगा, परिवार का क्या होगा, इस बात की चिंता ज़्यादा होती है। और अगर हमें ये एहसास हो जाए कि हमारे काम पूरे हो गए हैं तो शायद हमें मरने में इतनी असुविधा और इतनी हिचक ना हो। अगर हम सचमुच इस मृत्यु के दुख से उबरना चाहते हैं तो हमें ऐसा उपक्रम करना चाहिए कि हम अपनी सभी जवाबदारियों से मुक्त हो जाएं।
तो हमारी मृत्यु सुखद होगी। वे जवाबदारियां कौन-कौन सी हैं? दो तरह की जवाबदारियां हैं। एक तो इस जीवन से संबंधित तत्कालीन आजीविका की, परिवार के भरण पोषण की और देश समाज का कुछ करने की, और दूसरी जवाबदारी है इस आत्मा के त्रैकालिक कल्याण करने की। दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि ज़्यादातर लोग हमारे आज की समस्याओं में इतने उलझे रहते हैं, ये लौकिक समस्याओं में भी आज की में इतने उलझे रहते हैं कि पाँच साल बाद की कुछ करने की, सोचने की उन्हें फुर्सत नहीं होती है। परंतु ऐसे तो विरले ही हैं कि जिन्हें इस जीवन के बाद में इस आत्मा का क्या होगा उस बात की चिंता हो, उसकी कुछ तैयारी करनी पड़े। और फिर अगर हमारी डिक्शनरी में वो आ भी जाए तो हम जीवन के अंतिम भाग के लिए वो काम छोड़ देते हैं और आज की समस्याओं में उलझ जाते हैं। मैं एक बात पूछता हूं कि अगर हमारे साथ भी ऐसा ही हो जाए जैसा कि संजीव जी के साथ में हुआ और धर्मेंद्र जी के साथ में हुआ, तो हमारा क्या होगा? संजीव जी ने और धर्मेंद्र जी ने तो अपना, चाहे इस वर्तमान जीवन की व्यवस्था का काम हो चाहे आगे की, वो दोनों काम एक, दोनों काम को एक काम बना लिया। उनके ये भव का भी काम चल रहा था और आगामी तैयारियां भी हो रही थी। कुछ हम जैसे अभागे हों जिन्होंने अपना सारा जीवन आजीविका में गंवा दिया, और अगर मुझ ये उम्र अब ना मिलती, ऐसा ही हो जाता तो क्या होता। इसलिए अगर मुझे आज करना है ना, तो आजीविका तो करना मजबूरी है। सो दिन का जो क्रीम समय है, जब फुल एनर्जेटिक होता आदमी, तब तो रुपया पैसा कमाने में लगा देता है। जब थका हारा और बदहाल हो और कुछ करने की ताकत ना बची हो, तब धर्म कर्म के बारे में सोचता है, परंतु अब डबल शिफ्ट करनी पड़ेगी। आठ घंटे कमाई में लगाओ और फिर आठ घंटे स्वाध्याय में लगाओ, तब भी दोनों काम आधे आधे होंगे। अगर हम इसी काम को अपनी आजीविका का साधन बना लें तो अगर हम 16 घंटे काम करेंगे तो 16 घंटे आजीविका का काम होगा और 16 घंटे आत्मकल्याण का काम होगा, दोनों काम पूरे पूरे होंगे। बताओ समझदारी किसमें? पता नहीं ये कहां से एक कंसेप्ट चल पड़ा है। लोग कहते हैं कि धर्म को आजीविका का साधन नहीं बनाना चाहिए, धर्म की आजीविका नहीं करनी चाहिए। मैं पूछता हूं कि अगर धर्म की आजीविका नहीं करोगे तो क्या पाप की आजीविका करोगे? अरे ऐसा ही करना चाहिए कि उन्होंने छींके से, वो एक कविता थी कि छींके से कोई वस्तु उतरवाई तो काम का काम हो गया और अंगड़ाई की अंगड़ाई। अगर हमने तत्व प्रचार को, बच्चों को पढ़ाने को, प्रवचन करने को, शिविरों को लगाने को अपना करियर बनाया तो परिवार भी पलता रहेगा, जीवन भी चलता रहेगा और अपने आत्म कल्याण का मार्ग भी प्रशस्त होता रहेगा। बताओ कौन सा काम उत्कृष्ट है? और कोई ऐसा काम करता हुआ आदमी भूखों मरता देखा गया है क्या? आजीविका भी पाता है, मान सम्मान और पूज्यता भी पाता है। और एक बात तो सही ही है, इतिहास उठा लो, पण्डित टोडरमल जी, बनारसी दास जी, जयचंद जी छाबड़ा, दौलत राम जी, भूधर दास जी, भागचंद जी, विश्व के करोड़पतियों में उनका कौन सा नंबर आता था? सुना है क्या नंबर आपने? रिसर्च किए कभी? आता था क्या उनका कोई नंबर? ऊपर से नहीं आता था, नीचे से नंबर आता था। करोड़पति नहीं हुए आत्मा के साधक। परंतु क्या फर्क पड़ा? वो करोड़पति भी दो ही रोटी खाता है और वो विद्वान भी दो रोटी खाकर क्या उसने अपना जीवन निकाल दिया, परंतु मोक्ष मार्ग में कितना आगे बढ़ गया। वो स्वयं अपना कल्याण कर गए और इतने भव्य जीवों के कल्याण का निमित्त बन गए। और एक जो बताया सबसे बड़ा फायदा कि छले जाने की गुंजाइश नहीं है कि हम इस भरोसे बैठे रहे कि साठ के बाद करेंगे और साठ मिले ही नहीं तो हाथ में कुछ आया नहीं। तो हम जो आज सबसे ज्यादा देखिए, विद्वानों का तो विरह पहले भी हुआ है, परंतु वो हमें इतना परेशान, कदाचित उन्होंने हमें इतना झिंझोड़ा नहीं जितना इन दो लोगों ने झिंझोड़ा। क्यों? इस उम्र में। और बस उसमें हमें अपना प्रतिबिंब दिखाई देने लगता है कि हमारे साथ ऐसा हुआ तो क्या हुआ। <coughs> तो जैसा कि मैंने कहा, अपने मतलब हम जो दुखी हैं ना उनके लिए तो हैं, पर अपने लिए भी हिले हुए हैं। इस भय को दूर करने का, इस शोक को दूर करने का और अपना कल्याण करने का एकमात्र उपाय है कि हम अपना वो काम कर लें जो हम इस जीवन में कर लेना चाहते हैं अपने आत्म कल्याण के उद्देश्य से, और फिर बाद में हम निश्चिंत हैं। चाहे लाख वर्षों तक जीऊं और चाहे मृत्यु आज ही आ जावे, हमें उस अवस्था में पहुंचना है। ये लोग साधारण लोग नहीं हैं। जिन लोगों ने एक हजार विद्यार्थी निकले हैं ना यहाँ से, एक हजार स्नातक निकले हैं, उसमें से इस क्षेत्र में कितने लोग काम कर रहे हैं? फुल टाइमर, पार्ट टाइमर तो एक हजार में से एक हजार लोग काम कर रहे हैं। कोई एक आधा भागा होगा जो कि छिटक करके दूर चला गया होगा, सभी कर रहे हैं, पर फुल टाइमर ये लोग साधारण लोग नहीं हैं, ये त्यागी तपस्वी लोग हैं। इन्होंने लिस्ट में ऊपर से नाम लिखाने की होड़ में शामिल नहीं हुए। ये ऐसा नहीं है कि इन्हें और कोई दूसरी जगह मिलती नहीं थी इसलिए यहां इतने प्रतिभाशाली गोल्ड मेडलिस्ट हैं। शांति जी गोल्ड मेडलिस्ट हैं, धर्मेंद्र जी गोल्ड मेडलिस्ट थे। ऐसा नहीं है कोई जगह दूसरी मिलती नहीं थी। इन्होंने सोच समझ करके इसका चुनाव किया है। और जीवन में सबसे बड़ा पुरुषार्थ यही है, सही निर्णय लेना। तो ये लोग यहां हैं, ये इनकी मजबूरी नहीं है, ये इनका त्याग है, ये इनकी तपस्या है, ये इनकी साधना है, और ये इस बात का द्योतक है कि ये निकट भव्य हैं। क्या हम भी उस लाइन में शामिल होना चाहते हैं? अगर होना चाहते हैं तो हमारे पास में अवसर है। वे गए और जैसा उनका जीवन था, जो उस इस जीवन में उन्होंने प्राप्त किया, इसमें कोई शक नहीं कि वे अति निकट भव्य हैं और उनको उनका पूर्ण अभ्युदय हो, शीघ्र ही वे परम पद को प्राप्त करें, ऐसी कामना है।
तत्वज्ञान के अवलंबन के साथ ही कार्यों का नियंत्रण, कार्य करना, यह विशेष विशेषता सभी विद्वानों की होती है। उनकी कार्य कुशलता का आलम यह था, उनके सोनगढ़ जाने की खबर सुनकर वहाँ कोटा के जो विद्यार्थी हैं वो समाज वाले हैं, सभी इस बात के लिए बार बार उन्हें आग्रह कर रहे थे कि आप नहीं जाएं, यहीं रुकें, यहीं पढ़ाएं। और उधर संस्था की भविष्य के बारे में निश्चिंत होकर के वहाँ के स्नातक उनकी शानदार स्वागत की तैयारी में लगे थे। तो इस तरह कोई भी संस्था हो, विद्यार्थी उन्हें वे अपने से दूर जाएं ऐसी भावना कोई नहीं करता था। सब ये चाहते थे आगे तो अच्छा काम होगा। तो तत्वज्ञान के साथ साथ ऐसी कार्य कुशलता ही उनकी बहुत बड़ी विशेष विशेषता थी। उनके अंतिम समयों की चर्चा करें, जैसी दृढ़ता प्रारंभ से थी वैसी ही थी। पंडित पंडित नीतेश जी शास्त्री कोटा जो उनके साथ अंतिम समय में रहे हैं, वे ये बतलाते हैं बहुत प्रसन्न चित्त से रहे। जब उन्हें पता चल गया था कि इस प्रकार का आघात उनका उनके साथ हुआ है, फिर भी बहुत प्रसन्न चित्त से जैसे रोजाना चर्चा करते वैसे करते रहे। और एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल की तरफ जब जाने लगे और उन्हें उस बात की खबर भी थी, तो भी नीतेश जी से बार बार निवेदन कर रहे थे कि आप कुछ भजन सुनाओ, कुछ तत्व ज्ञान की पंक्तियाँ सुनाओ। अंत समय में भी इसी का आग्रह था, उन्हें इसी का आश्रय लेना चाहते थे। तो ऐसी दृढ़ता उनके परिवार में भी है। जैसे आदरणीय भैया ने कहा, अपने परिवार वालों में ऐसे तत्व ज्ञान की संस्कार तत्व ज्ञान के उसमें डालना जरूरी है। आदरणीय भाभी से जब हम लोग मिलने गए, अभी गए थे, तो भाभी ने भी यही जवाब दिया कि गुरुजनों से जो सीखा है और वे जो सिखा वे जो सिखा के गए हैं और जो शेष जीवन है वो उसी के भरोसे चलेगा, उसी के आधार से चलेगा। तो स्वयं की दृढ़ता और अपने साथियों की दृढ़ता <clears throat> यही तत्व ज्ञान के प्रति होना चाहिए, हम सबको भी और हमारे साथियों को भी। आदरणीय दादा यद्यपि यहाँ उपस्थित होने कर उपस्थित होकर के श्रद्धांजलि उनके प्रति व्यक्त करना चाहते थे, उनसे जुड़ी स्मृतियाँ यहाँ से व्यक्त करना चाहते थे, परंतु उनकी शारीरिक अस्वस्थता की वजह से वे न वे यहाँ नहीं आ सके। श्रद्धांजलि की भावना उनकी भी है। आदरणीय पीयूष जी भाई साहब अभी अभी वर्तमान में इंदौर गए हुए हैं और हमारे महाविद्यालय के सभी अध्यापकगण, विद्यार्थी, समस्त परिवार की ओर से हार्दिक श्रद्धांजलि हम सब यहाँ से व्यक्त करते हैं। अपने स्थान पर खड़े होकर के सभी नौ बार नमोकार मंत्र का जाप करेंगे।
ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। दिवंगत आत्मा संसार सागर के दुखों से शीघ्र छूटकर मुक्ति पद को प्राप्त करें, ऐसी भावना के साथ यह स्मृति सभा यादों की छाँव में पंडित धर्मेंद्र जी शास्त्री।